Ranawat Diet में आपका स्वागत है। जय श्री रामाकृष्ण। आज आपको बता रहा हूँ, सरकारी वो आंकड़े जिसके अंदर चौबीस हज़ार से ऊपर लड़कों ने, लड़कियों ने आत्महत्या की है। ये वो आंकड़े हैं जो सरकार के पास में हैं, पर वे लोग जिनके साथ में बाल यौन शोषण, प्रेम प्रसंग, शादी या परीक्षा की विफलता में आत्महत्या की है, वो आंकड़े उनके माता-पिता ने, परिवार ने या पड़ोसियों ने बताए होंगे। पर मेरा जहाँ तक शोध है उसमें मैंने देखा कि जो लड़के समलैंगिक होते हैं उनमें ज़्यादातर बाल यौन शोषण के रूप में है और वो लड़के जिनके मन में विचार आते थे कि आत्महत्या कर लें, तो ऐसे बहुत सारे लोगों ने बाल यौन शोषण की वजह से आत्महत्या की होगी। वो आंकड़े हो सकता है कि सरकार तक न पहुंचा हो। और सरकार ने जो आंकड़े बताए हैं कि ये अभी मैंने आपको बताया, परीक्षा में विफलता के कारण, शादी के कारण, बाल यौन शोषण, इस प्रकार से जो प्रेम प्रसंग में भी रहे हैं उन्हें सफलता नहीं मिली है, तो उनके साथ में भी ऐसे विचार रहे हैं और वो आंकड़े बताए गए हैं जिन्होंने आत्महत्या की है। और इनके लिए सरकार ये कर रही है कि जीवन कौशल शिक्षा दी जाए, पर सबके लिए जीवन कौशल शिक्षा नहीं होती है। काफ़ी रिहैबिलिटेशन के लिए सरकार कार्यक्रम चला रही है, तो वैसे ही लोगों के लिए मेरा यही मानना है कि सरकार को स्कूल के अंदर एक काउंसलर नियुक्त अनिवार्य कर देना चाहिए, ताकि उन लड़कों की समस्याओं को आत्महत्या से पहले समझा जा सके। ये सब जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। मैं डॉक्टर उगना सिंह राणावत, साइकोलॉजिस्ट और डाइटिशियन, आज आपको बता रहा हूँ सरकार के वो आंकड़े जो तीन साल के अंदर 24 साल से ऊपर या अधिक जिन लोगों ने आत्महत्या कर ली है उन्होंने क्या-क्या आंकड़े दिए हैं, वो आंकड़े आप अब सुनिए। चिंताजनक परीक्षा में विफलता बड़ा कारण, तीन वर्ष में चौबीस हजार से ज़्यादा बच्चों ने की आत्महत्या। प्रेम प्रसंग व शारीरिक उत्पीड़न भी बना वजह।
पत्रिका न्यूज़ नेटवर्क, नई दिल्ली। देश के 2017-19 के बीच 14 से 18 वर्ष 24,000 से अधिक बच्चों ने आत्महत्या की। परीक्षा में विफल होने पर सर्वाधिक चार हजार छियालीस बच्चों ने जान गंवाई। अन्य कारणों में शादी, प्रेम प्रसंग और शारीरिक शोषण शामिल है। इसके अंदर यौन शोषण शामिल नहीं शब्द लिखा गया है। संसद में पेश राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी के डेटा के मुताबिक 2017-19 के बीच 14 से 18 वर्ष की 13,325 लड़कियों समेत चौबीस हज़ार छः सौ अड़सठ बच्चों ने आत्महत्या की। इस आयु वर्ग के बच्चों में आत्महत्या होने वाली मौतों की अधिक संख्या 3115 मध्य प्रदेश में, इसके बाद पश्चिमी बंगाल में 2802, महाराष्ट्र में 2527 और तमिलनाडु में 2035 हैं। शेष मामले अन्य राज्यों में दर्ज किए गए। आंकड़ों के मुताबिक 2017 में आठ हज़ार उनतीस, दो हज़ार अठारह में आठ हज़ार एक सौ बासठ और 2019 में आठ हज़ार तीन सौ सतहत्तर बच्चों ने आत्महत्या की। इसमें से 3,315 बच्चों ने प्रेम प्रसंग से जुड़े कारणों में आत्महत्या की, जबकि दो हज़ार पाँच सौ सड़सठ मामलों में पीछे बीमारी का कारण बताया गया। अब यहाँ पे बीमारी के क्या कारण है वो खुलासा नहीं किया गया है। प्रेम प्रसंग में ये खुलासा नहीं किया गया कि पुरुष से पुरुष है या महिला से महिला है या महिला से पुरुष है, जबकि दो हज़ार पाँच सौ सड़सठ मामलों के पीछे बीमारी का कारण बताया। इक्यासी बच्चों को की आत्महत्या का कारण शारीरिक शोषण रहा है। अब शारीरिक शोषण में बाल यौन अपराध के आंकड़े पूर्ण नहीं बताए गए हैं। वो बच्चे कभी भी अपने माता पिता को इसके बारे में बताते नहीं हैं और नहीं बताने की वजह से काफ़ी आंकड़े सामने नहीं आ रहे हैं। नशे की लत, बेरोजगारी व गरीबी ने भी बच्चों को आत्महत्या के लिए मजबूर किया है। तो ये आप देखेंगे तो एक सरकारी आंकड़े हैं, पर वास्तविक आंकड़े देखे जाएं तो अभी तक पूर्ण नहीं शोध है, नहीं पता है। तो आपने देखा किस प्रकार से सरकारी आंकड़े जो बोल रहे हैं वो एक चौंकाने वाले हैं।
जो पेरेंट्स ये वीडियो देख रहे हैं, वो अपने बच्चे को अगर खोया हुआ रहता है, एकांत में रहता है, अपने यार दोस्तों के साथ खेलने नहीं जाता है, तो आपको सतर्क रहने की ज़रूरत है। उसे पूछें प्रेम से। पिता सूर्य की भांति होता है तो वो तपन से लड़के डरते हैं, अपनी यौन शोषण के बारे में बता नहीं पाते हैं और माता शीतल होती है पर घर की जवाबदारियों की वजह से ध्यान नहीं दे पाती है और बच्चा सीधा और भोला होता है तो वो ये समझता है कि ये भोलापन है, ये आपकी त्रुटि है, ये आपका भ्रम है। फिर भी अगर खोया हुआ रहता है और हद से ज़्यादा सीधा भी है तो उसकी समस्याओं को आपको सुनना ज़रूरी है। अगर अक्सर मैंने ये कहते हुए सुना है, जहाँ स्कूल में टीचर हो, माता पिता हो, कि शिकायत नहीं करें। अरे भाई उसकी कोई प्रॉब्लम है तब तो शिकायत कर रहा है ना, इसलिए शिकायतों को सुनना ज़रूरी है। और ये आदत अगर आप रखेंगे तो आपके बच्चे कहीं गलत रास्ते नहीं भटकेंगे, गलत तकलीफ़ों में नहीं आएंगे और आप भी अपने परिवार में संतोष से रह सकेंगे। कोई सार्थक टिप्पणी करेंगे तो सार्थक टिप्पणी का जवाब दूंगा। मिलते हैं नए अपडेट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। स्वस्थ रहें, मस्त रहें।